तो दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel mister Mandeep study point में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो हमारी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में दोस्तों हम Lencho के character sketch को लिखना सीखने वाले हैं। और दोस्तों, ये जो प्रश्न है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसा कि आप देख सकते हैं इस प्रश्न को 2018, 2019, 2021 और 2022 बोर्ड एग्जाम द्वारा पूछा गया है। 2023 में यह प्रश्न नहीं आया हुआ, इसलिए 2024 में इसके आने के ज़्यादा चांसेस बन रहे हैं। तो दोस्तों, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो लाइक कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए होंगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों, आइए देखते हैं कि हम एक प्रभावशाली character sketch कैसे लिखें। दोस्तों, सबसे पहले हमारी हेडिंग आती है इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन का मतलब होता है भूमिका। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि मैं आपको जो आंसर वो रटाना नहीं चाहता हूं, बल्कि मैं सिखाना चाहता हूं कि एक आंसर कैसे लिखा जाता है। जैसे देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे इंग्लिश लिखा है, फिर क्या कर दिया, नीचे हिंदी लिख दिया है। इसका मतलब ये है कि अगर आपका जो ट्रांसलेट है वो अच्छे से मजबूत है तो आप उसे हिंदी में, ये जो हिंदी लिखी गई है इसको याद कर लीजिए और इंग्लिश में अच्छे से क्या कर दीजिए, ट्रांसलेट कर दीजिए। जो बात यहाँ इंग्लिश में लिखी गई है वही बात यहाँ पे हिंदी में लिखी है। जैसे देखिए लिखा गया कि Lencho was a simple and hard working farmer. Lencho का मतलब, लेंचो वाज का मतलब था, ए सिंपल का मतलब होता है एक साधारण, एंड का मतलब और, हार्ड वर्किंग का मतलब होता है परिश्रमी, फार्मर का मतलब किसान। अर्थात आपका पूरा हो जाएगा कि लेंचो एक साधारण और परिश्रमी किसान था, जो कि आपको इस हिंदी में भी मिल सकती है। देख सकते हैं लिखा गया है कि लेंचो एक साधारण और परिश्रमी किसान था। फिर कह रहा है कि he worked in his field like an ox. कह रहा ही का मतलब वह, वर्कड का मतलब कार्य करता था, इन his field का मतलब अपने खेतों में, लाइक की मतलब होता है तरह, एन ऑक्स का मतलब होता है बैल। अर्थात वह अपने खेतों में बैल की तरह कार्य करता था, जो आपको हिंदी में भी मिल जाएगा, वह अपने खेतों में बैल की तरह कार्य करता था। फिर आगे है कि व्हेन, जब, his crop was destroyed. His crop का मतलब उसकी फसल, वाज डिस्ट्रॉयड का मतलब नष्ट होना, अर्थात जब उसकी फसल नष्ट हो जाती है, इस कामा का मतलब होता तो या तब या तो, कह रहा कि he become very sad. He का मतलब वह, बिकेम का मतलब हो जाता, वेरी सैड का मतलब होता बहुत दुखी, कह रहा तो वह बहुत दुखी हो जाता है। जैसा कि देख सकते हैं जब उसकी फसल नष्ट हो गई तो वह बहुत दुखी हो गया या हुआ। फिर आगे लिखा कि there was no one to help him in his distress. करा दियर का मतलब वहाँ, वाज का मतलब था, नो वन का मतलब कोई नहीं, टू हेल्प का मतलब सहायता करने के लिए, हिम का मतलब उसकी, इन his distress का मतलब होता है उसकी विपत्ति में, अर्थात उसके, ठीक है, उसकी विपत्ति में वहाँ पर उसकी सहायता करने वाला कोई नहीं था। तो दोस्तों, मैंने आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों दिया है। अगर आप एक अच्छे ट्रांसलेटर हैं तो इस हिंदी का ट्रांसलेट करके एक अच्छा सा आंसर बना सकते हैं। आइए दोस्तों, अपने नेक्स्ट हेडिंग की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों, अगली हेडिंग हमारी है his faith in God. His faith का मतलब उसका विश्वास, इन गॉड का मतलब ईश्वर में, अर्थात ईश्वर में उसका विश्वास। लिखा गया है कि लेंचो वाज इंस्ट्रक्टेड। लेंचो का मतलब लेंचो को, वाज का मतलब था, इंस्ट्रक्टेड का मतलब बताया गया, अर्थात लेंचो को बताया गया था। दैट का मतलब कि, गॉड सीज एवरीथिंग, गॉड का मतलब ईश्वर, सीज का मतलब देखता है, एवरीथिंग का मतलब होता है सभी चीज़ों को, अर्थात ईश्वर सभी चीज़ों को देखता है। करा God also sees what is hidden in man's conscience. करा गॉड का मतलब ईश्वर, आल्सो का मतलब भी, सीज का मतलब देखता है, व्हाट का मतलब क्या, इज का मतलब है, हाइडन का मतलब छुपा हुआ, इन का मतलब में, मैंस कंसाइंस का मतलब होता है आदमी की अंतरात्मा। अर्थात कह रहा है कि ईश्वर यह भी देख लेता है कि एक व्यक्ति की अंतरात्मा में क्या छिपा हुआ, ऐसा किसी ने लेंचो को बताया था। करा कि सो इसलिए he had full faith in God. करा ही का मतलब उसके, हैड का मतलब पास था, फुल फेथ का मतलब पूरा विश्वास, इन गॉड का मतलब होता है ईश्वर में। अर्थात किसी व्यक्ति ने उससे ये सब बातें बताई थी, इसीलिए लेंचो को जो था ईश्वर में पूरा विश्वास था। एंड का मतलब और, विद ग्रेट कॉन्फिडेंस, विद का मतलब साथ, ग्रेट कॉन्फिडेंस का मतलब होता पूरे विश्वास, अर्थात पूरे विश्वास के साथ he appealed to God for help. He का मतलब उसने, अपील्ड का मतलब अनुग्रह किया, टू गॉड का मतलब ईश्वर से, फॉर हेल्प का मतलब होता सहायता के लिए। करा है पूरे विश्वास के साथ उसने ईश्वर से, ठीक है, सहायता का अनुग्रह किया। करा he asked hundred pesos to God to survive. करा ही का मतलब उसने, आस्क्ड का मतलब मांगा, हंड्रेड पिसास का मतलब होता है सौ पैसे, टू गॉड का मतलब ईश्वर से, टू सर्वाइव का मतलब होता है जीवन यापन करने के लिए, अर्थात उसने ईश्वर से जीवन यापन करने के लिए सौ पैसे मांगे। दोस्तों हमारी तीसरी और आखिरी हेडिंग है कंक्लूजन। इसका मतलब होता है उपसंहार। लिखा गया है कि Lencho's belief in God was so strong. Lencho's belief का मतलब लेंचो का विश्वास, इन गॉड का मतलब भगवान में, वाज का मतलब था, सो स्ट्रांग का मतलब होता बहुत शक्तिशाली, अर्थात लेंचो का भगवान में विश्वास बहुत शक्तिशाली था, या आप कह सकते हैं कि लेंचो ईश्वर में बहुत विश्वास रखता था। बिकॉज क्योंकि, when he got a money, करा कि व्हेन का मतलब जब, ही का मतलब उसने, गॉट का मतलब पाया, मनी का मतलब पैसा, अर्थात जब उसने पैसा पाया, इस कामा का मतलब हो जाएगा तो ही डिड नॉट सरप्राइज। ही का मतलब है डिड नॉट का मतलब नहीं, सरप्राइज का मतलब होता आश्चर्यचकित होना। करा तो वह आश्चर्यचकित नहीं हुआ। करा कि but he did not know world affairs. करा बट का मतलब लेकिन, ही का मतलब है, डिड नॉट का मतलब नहीं, नो का मतलब जानता था, वर्ल्ड अफेयर का मतलब होता है दुनियादारी। करा लेकिन वह दुनियादारी के बारे में नहीं जानता था। करा कि he was only a devote of God. करा ही का मतलब वह, वाज का मतलब था, वनली का मतलब केवल, ए डिवोट का मतलब होता भक्त, ऑफ गॉड का मतलब होता ईश्वर का। करा वह तो केवल ईश्वर का भक्त था। तो दोस्तों इसी के साथ हमारी ये वीडियो होती है समाप्त। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं आपसे मिलता हूँ फिर से अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद।